नमस्ते, मैं kumar utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं शुरू करने जा रहा हूं बिहार पुलिस विद्रोह, Bihar Police Revolt या म्यूटिनी इसको हम लोग कहते हैं। यह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आप जान ही रहे हैं कि bpsc की परीक्षाओं में और बिहार से संबंधित और भी जो परीक्षाएं हैं, चाहे पुलिस और दरोगा की भर्ती परीक्षा हो या अन्य परीक्षा हो, सभी में आजकल काफ़ी खोजी दस्तावेज से निकाल करके जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इसलिए मैं मैं भी बहुत मेहनत कर करके बहुत सारे गूगल और अन्य बहुत सारी किताबों और बहुत सारे जर्नल, बहुत सारे अध्यादेश वगैरह सबसे हमने निकाला है और उसको इसमें आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। आप लोग इसको ध्यान से सुनेंगे और इसको शेयर भी करेंगे और अपने मित्रों को सब्सक्राइब भी कराएंगे, इसलिए क्योंकि हमारा भी मनोबल बनता रहे। चलिए आगे मैं शुरू कर रहा हूं बिहार पुलिस विद्रोह। बिहार पुलिस विद्रोह क्यों हुआ और कब हुआ, कहां से शुरुआत हुई और इसके करने वाले कौन-कौन से लोग थे और इसकी समयावधि क्या थी, तो मैं इस पर आपको चर्चा कर रहा हूं कि बिहार पुलिस विद्रोह का मुद्दा यह था कि आपको 20 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को गया में एसडीएम विश्वंभर चौधरी थे, जो हवलदार कामता सिंह को एक सौ रुपये की जुर्माना भरने की सजा सुनाई। अब इस पर क्या था कि वह बेकसूर थे, लेकिन उनको एक सौ रुपया की सजा सुनाई गई। उस समय एक सौ रुपया बहुत बड़ी बात हो गई। आज के संदर्भ में तो यह बहुत ही आ, कम है, आ, लेकिन यह आप जानते हैं कि उस समय एक सौ रुपया का बहुत वैल्यू था और आज आज भले ही कम हो, उस समय एक सिपाही के लिए एक सौ रुपया भरना बहुत मुश्किल था, दुख भरी बातें थी। तो यह देख करके वह गरीब कामता सिंह कहाँ से भर पाते, तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया, लेकिन उस पर कोई सुनवाई नहीं हुई। तो अन्य सिपाहियों ने उस उनका समर्थन किया है हवलदार कामता सिंह का, और अंग्रेज का विरोध किया है।
विशेष करके उस समय एसडीएम विशंभर चौधरी थे। भले ही आप नाम से सोचेंगे कि यह तो आपको हिंदुस्तानी नाम है, मैं आपको बता रहा हूँ हिंदुस्तानी भी आपको छोटे छोटे पदों पर आपको पदासीन हो रहे थे, तो उसी में थे। अब ऐसे में पूरे सिपाही इनके साथ हो गए, हवलदार कामता सिंह के साथ, और उन्होंने 20 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को हड़ताल पर जाने का फैसला लिया। अब यह शुरुआत आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, या बिहार पुलिस विद्रोह कहाँ से शुरुआत हुआ, तो यह गया से शुरुआत हुआ। इसकी भूमिका में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका प्रदान करने वाले लोगों में और नेताओं में सबसे प्रमुख थे रामानंद तिवारी, जो तत्कालीन पुलिस यूनियन के नेता थे। रामानंद तिवारी जी थे, उसके बाद कॉमरेड इंद्रदेव सिंह थे, सिपाही ब्रह्मदेव सिंह थे, अन्य लोग थे, और इन लोगों ने इसको सिपाही पुलिस विद्रोह को काफी जोर शोर से एक शहर से दूसरे शहर में जा करके लोगों को मनोबल बढ़ाने लगे, सिपाहियों का मनोबल बढ़ाने लगे। इसमें सिपाही विद्रोह में एक बात और भी हम आपको कहते हैं, आम जनता का भी थोड़ा सा झुकाव हुआ और आम जनता भी इसमें जुड़े। मैं आपको बता रहा हूं विद्रोह की समयावधि जो थी 20 मार्च, आप देख रहे हैं 20 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से 30 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को हुए। पुलिस और आपको अंग्रेज सेना और पुलिस के बीच में मुठभेड़ हुआ, उससे संबंधित एक पिक्चर आपको सामने में दिखाया जा रहा है जो आप देखेंगे। आइए मैं आपको बता रहा हूं बिहार के जिलों में विद्रोह का फैलाव किस किस जिले में हुआ था। तो मैं आपको बता रहा हूं पटना, बिहार शरीफ, छपरा, आरा, जमालपुर एवं मुंगेर, इन सब में प्रमुखता से सिपाही जो हैं सो आगे आए और अंग्रेज के विरुद्ध अपना कार्रवाई शुरू कर दिए और ये लोग सशस्त्र विरोध कर दिए। मैं आपको बता रहा हूँ घटनाक्रम के बारे में बता रहा हूँ कैसे कैसे घटनाक्रम हुआ। तो 20 से आप जान ही रहे हैं शुरुआत होती है 24 मार्च। विद्रोही पुलिसकर्मियों ने सबसे पहला गया में सार्जेंट जेसी लेसी से शस्त्रागार की कुंजी अपने नियंत्रण में ले लिया और वहां से शस्त्रों का लूटपाट कर करके वह लोग निकल चल पड़े। मैं आपको बता रहा हूं 26 मार्च मार्च को इंद्रदेव सिंह के नेतृत्व में सिपाहियों ने शस्त्रागार लूटे और शस्त्रों को सभी में बांटे। तब तक क्या हुआ था कि आपको बता दें, चार जिलों के शस्त्रागार पर विद्रोही पुलिस कर्मियों के नियंत्रण में आ गया था। चार चार आप शस्त्रागार आ गया था। आप समझ सकते हैं एक शस्त्रागार में हजारों हजार राइफलें, बम, पिस्तौल वगैरह सब थे, सभी आ गए थे। तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा यह था। लेकिन इसको तवज्जो नहीं दिया गया, इसको बढ़ाया नहीं गया। हाँ, हम लोग bpsc और अन्य परीक्षाओं की तैयारी कराने वाले और करने वाले लोगों के लिए यह प्रश्न बनता है, अन्यथा आम जन जीवन में इसकी बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार नहीं हुई। मैं आपको बता बता रहा हूं कि 27 मार्च को सेना बुलाई गई और सेना इतनी बड़ी संख्या में बुलाई गई जिसमें ये सिपाही लोग से मुठभेड़ हुई और सिपाही लोग में से पांच पुलिसकर्मी जो है शहीद हो गए। फिर मैं बता रहा हूं कि 30 मार्च को सेना शस्त्रागारों को पुनः अपने नियंत्रण में ले लिया। तदुपरांत विद्रोही पुलिसकर्मियों को आत्मसमर्पण करना पड़ा। अब स्वाभाविक है शस्त्रागार से पर सेना लोगों की बहुत बड़ी जमावड़ा आ गई और जिसके चलते वह उस पर कब्जा कर लिए। अब इन लोगों का जो विद्रोही सिपाही लोग थे उन लोगों के पास शस्त्र की कमी हो गई, अस्त्र की कमी हो गई और गोली बारूद की भी कमी हो गई, तो इन लोगों का हाथ बंध गए। अब यह जो है जितने भी लोग थे इसमें शामिल सभी को पकड़ लिया गया और सभी को जेल में डाल दिया गया। यह जेल का एक चित्र आपको दिखाया जा रहा है जिसमें आपको मैं बताता हूं, यह दुखद पहलू है कि देश आजाद होने के तदुपरांत भी छह छह महीने की कैद की सजा सुनाई गई, जिसमें रामानंद तिवारी जी हैं, मीर हसन खान है, मोहम्मद साबिर है, लियाकत हुसैन है, बालक सिंह है, गंगा सिंह है, भोलानाथ झा है वगैरह जो है। तो मैं इन सब के बारे में आपको बता रहा हूं कि यह बहुत महत्वपूर्ण है bpsc और बिहार से संबंधित बच्चों को आप ध्यान देंगे। यह मैं कई बार बता रहा हूं, यह स्रोत जो है गूगल एवं बिहार के इतिहास और उनका जो डॉक्यूमेंट है और उनका जो अध्यादेश है वह सारी चीजें जो है से यह लिया गया है। तो इसको ध्यान देंगे। जय हिंद, जय भारत।